जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। बात करें अगर आज के डेट में जो हमारे स्मार्टफोन्स है, इसमें फ्लैश आप ऐसे अलग अलग देखते हो डिफरेंट डिफरेंट फोन में, लेकिन मेरे पास जो ये फोन है इसके अंदर आप जो फ्लैश देख रहे हो, एक छोटी सी फ्लैश है, उसके ऊपर एक बड़ी सी एक मिनी ट्यूबलाइट जैसा दिखने वाला फ्लैश है जिसकी लाइट काफी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन ये फ्लैश आज के डेट में किसी फोन में नहीं दिखता। वाई? और इसका कैमरा आप देख रहे हो, इसका शटर ओपन होता है जब हम उसको यूज करते हैं। इसके अंदर Nokia 41 मेगापिक्सल कैमरा है, Pure View. मेरा मन किया इस फोन पे बात किया जाए, वैसे ही मेरा फोन नहीं है। गैजेट्स टू यूज से अभिषेक जी आए हुए थे लखनऊ, उनके पास ये फोन था, मैंने रखवा लिया। मैं कहा मुझे तो इस पे बात करने का बहुत मन है, क्या करे दोस्तों। Nokia was love, Nokia was emotion, Nokia was सपना <laughs> बहुत सारे लोगों का। यूट्यूब पे आने से पहले मैंने एक से एक फोन ट्राई किए हुए हैं। अगर आपको नहीं पता, 2012 में जब Nokia 808 आया था 41 मेगापिक्सल Pure View के साथ, उसे बेस्ट इनोवेशन टेक अवार्ड भी मिला था। ये लॉन्च हुआ था आज से 11 ग्यारह साल पहले। तो ये है मेरे पास Nokia लुमिया 1020। अब इसके फ्लैश के बारे में क्यों नाम लिया, अगर आप देखेंगे इसके अंदर एक छोटी सी एलईडी फ्लैश है, उसके ऊपर एक बड़ी सी फ्लैश है जिसे जीनोन फ्लैश बोलते हैं। बट अभी ये फ्लैश देखने को नहीं मिलता, अभी बताता हूँ क्यों देखने को नहीं मिलता, लेकिन उससे पहले क्वेश्चन है जीनोन फ्लैश होता क्या है। ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बताता हूं मैं आपको, लेकिन प्लीज सब्सक्राइब करिए अगर आप नए हैं चैनल पे। काफी सारे लोग वीडियो देख के चले जाते हैं, वापिस आइए, सब्सक्राइब करिए। ये जो जीनोन फ्लैश है, अगर आप देखेंगे काफी ज्यादा ब्राइट तो है, और साथ में जब ये ग्लो करता है यानी कि फ्लैश जो है इसका व्हाइट लाइट की फॉर्म में है, जबकि आप अपने फोन में नॉर्मली अभी वाले थोड़े वार्म टोन में देखते हो, बट ये पूरा व्हाइट एलईडी लाइट की तरह है जो बहुत ही थोड़े टाइम के लिए ग्लो करता है। मैंने फोटो क्लिक किया, इसने ग्लो किया, काम खत्म किया, बंद हो गया। और ये इतना तेज फ्लैश करता है कि इसको कैमरा पे कैप्चर करना मुश्किल है। I hope आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कुछ फ्लैश हो रहा है, लेकिन जहां अंधेरा है, अगर मैं वहां पे दीवार वगैरह पे इसको दिखाऊं तो आपको कुछ दिखेगा कि कितना तेज है ये। वैसा नहीं अभी के जो फ्लैश होते हैं एलईडी फ्लैश, उनको आप फोटो में भी यूज करते हो, उनको आप एज अ टॉर्च भी यूज करते हो, इसे यूज नहीं कर सकते। इसके पीछे रीजन ये है कि जो ये जीनोन फ्लैश है, पहली बात तो इसको एक पावर ज्यादा चाहिए फ्लैश करने के लिए, और सेम टाइम ये ज्यादा देर के लिए फ्लैश नहीं कर सकता क्योंकि ये थोड़ी देर बाद बंद होके दोबारा से एक तरीके से रिचार्ज होता है ताकि दोबारा फ्लैश कर सके। अगर आप ध्यान से देखेंगे इसकी लेंथ को, ये ना एक ग्लास ट्यूब होता है जिसके अंदर जीनोन गैस भरी होती है, और जब इसको वोल्टेज सप्लाई दी जाती है इंस्टेंट थोड़े टाइम के लिए फ्लैश करता है, जलता है मतलब, और काफी फास्ट होता है ये। और ये जीनोन फ्लैश ऐसा नहीं कि सिर्फ इसी फोन में था, ये नोकिया के और भी फोन में था। इनफैक्ट जब ये फोन आया था जीनोन फ्लैश कैमराज में भी यूज होते थे, तो ये काफी इंटरेस्टिंग था। इनफैक्ट एसुस ने एक स्मार्टफोन लॉन्च किया था, अलग से फ्लैश उसमें ऐड कर सकते थे यूएसबी पोर्ट में लगा के, ताकि वो ब्राइट फोटो ले सके। मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो देखा था, सोनी एरिक्सन डब्ल्यू एट वन जीरो, इसके अंदर अलग से ये फ्लैश लगाया जा रहा है ताकि ब्राइट फोटो आए। तो एक्सटर्नल यूज किया जाता था, इतना ब्राइट होता था। तो अभी के डेट में स्मार्टफोन से ये क्यों गायब कर दिया गया? रीजन ये, एक तो जीनोन फ्लैश का साइज काफी बड़ा होता है, इसको पावर ज्यादा चाहिए वर्क करने के लिए, और जबकि ये कॉन्टिन्यूस ग्लो भी नहीं कर सकता, तो आप वीडियो में यूज नहीं कर सकते। तो ब्रांड्स ने क्या किया, एलईडी फ्लैश को बेटर करने में काम किया। ब्रांड्स इसलिए यूज नहीं करते, अलग से इसको यूज करो फिर अलग से एलईडी फ्लैश देना ही पड़ेगा, तो ये जगह भी लेगा, पावर भी लेगा, तो उतना प्रैक्टिकल नहीं रहा। ये रीजन हो सकता है इसको हटाने का। बाकी ये एक Windows operating system based smartphone है, लेकिन इसका कैमरा सबसे ज्यादा हाईलाइटेड पार्ट था 41 मेगापिक्सल के साथ। सिंगल कैमरा था OIS के साथ। देख रहे हैं अभी भी आवाज आएगी। इनफैक्ट इसका शटर ओपन होता था भाई जब फोटो क्लिक करते थे। तो आज से 10 से 11 साल पहले 41 मेगापिक्सल पे ये इमेज प्रोसेस करता था। हालांकि मैं कैमरा सेटिंग में चेक कर रहा था, ये एक्चुअल में 38 मेगापिक्सल का हाई रेजोल्यूशन फोटो क्लिक करता है और साथ में 5 मेगापिक्सल एक और फोटो शो करता है जो कहीं शेयर करने में आसानी हो, क्योंकि 38 मेगापिक्सल की फोटो काफी हाई हो जाती है। बट 38 मेगापिक्सल फोटो क्लिक करता है। आज के स्मार्टफोन में आप देखते हो ना 200 मेगापिक्सल, 50 मेगापिक्सल ऐसे अलग अलग होते हैं। उनमें क्या होता है, पिक्सल बिनिंग यूज किया जाता है। नॉर्मली 12 मेगापिक्सल के आसपास फोटो क्लिक करते हैं, वो अलग से मोड जरूर दे देते हैं हाई मेगापिक्सल के, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं था पहले। खैर वापस आ जाते हैं Nokia 1020 पे। अगर आप इसको अच्छी लाइट कंडीशन दोगे, स्पेशली आउटडोर में, काफी अच्छी फोटो क्लिक कर सकता है। हाई मेगापिक्सल पे तो काफी डिटेल्स भी निकल के आते हैं, कलर्स भी अच्छे लगेंगे आपको, डेफिनेटली फोटो अट्रैक्ट करने वाली है। बट हाँ, कुछ कमियां तो है। जैसे आज की डेट में जो फोन आते हैं ना, उनके कंपैरिजन में इसका एचडीआर प्रोसेसिंग इतना अच्छा नहीं है, डायनेमिक रेंज उतना अच्छा कैप्चर नहीं कर सकता ये फोन, या फिर जैसी लाइट लो होने लग जाती है ना तो फिर ये स्ट्रगल करता है। ये फोटो आप देख रहे हैं, ये फ्लैश यूज किया हुआ है, विदाउट फ्लैश ये फोटो है। आफ्टर सनसेट इतनी डार्क फोटो आ रही है, जबकि ब्राइट आनी चाहिए फोटो और बेटर बैलेंस होना चाहिए था। अपने टाइम में तो बेस्ट था ये, लेकिन आज की डेट में अगर आप देखें इसका शटर स्पीड उतना फास्ट नहीं है, कुछ ऐसा सा हाल है। बाकी अब वीडियो से कंपेयर नहीं कर सकते आप, because ये 1080p video record करता था मैक्सिमम। तो आज के टाइम से कंपेयर करेंगे तो ये कुछ कमियां लगेंगी इसके, लेकिन अपने टाइम से कंपेयर करेंगे जो फोटोज आप देख रहे हैं ये सब काफी कमाल की फोटोज निकल के आती थी। तो मैंने रेफरेंस के लिए एक मिड रेंज फोन उठा लिया, एक आज का फ्लैगशिप आईफोन 15 प्रो उठा लिया। देखिए कैसी फोटोज आती है। बात वही है, आउटडोर में अगर लाइट कंडीशन अच्छी होती है तो आज भी ये नोकिया अच्छी फोटोज देता है, आप देख सकते हो। बट जैसे ही आप इंडोर लाइट में आते हैं, आर्टिफिशियल लाइट में आते हैं, डिटेल्स अभी भी अच्छे मिल जाते हैं, लेकिन कलर्स उतना अच्छा कैप्चर करने में स्ट्रगल करता है, नॉइस कंट्रोल उतना अच्छा नहीं कर पाता। एंड डेफिनेटली एचडीआर, जैसा मैंने कहा था, एचडीआर प्रोसेसिंग उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है आज के फोन से अगर आप कंपेयर करेंगे तो, मतलब मिड रेंज का फोन भी मच बेटर एचडीआर प्रोसेस करता है। और अभी रात का टाइम है, फ्लैश चेक करते हैं इसका, लाइट बंद करके देखते हैं इसका फ्लैश कितना स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि सभी स्मार्टफोन में या फिर अभी के डेट में ऐसे फ्लैश देखने को नहीं मिलेंगे आपको। देखें क्या एक्चुअल में क्या काम करता है। तो लाइट को मैं ऑफ कर रहा हूँ यहाँ पर। नथिंग फोन 2A से क्लिक करते हैं, जो कि एक मिड रेंज का फोन है। ये इसके फ्लैश की फोटो है। अभी नंबर है यहाँ पे आईफोन का, आईफोन से क्लिक करते हैं। सो ये आईफोन की फोटो है। और अभी इस लुमिया से फोटो क्लिक करते हैं, फ्लैश ऑन, टैप, क्लिक। तो इन तीनों फोन से क्लिक की गई फोटो देखो आप, आपको दिखेगा इसका जीनोन फ्लैश वाकई में काफी शार्प है। अब यहाँ पे जो फोटो है, अगर मैं मेन सब्जेक्ट पे फोटो जूम कर देता हूँ ना, आप ये बियर्ड के बालों को देखो आप, इसके फ्लैश की वजह से ये आज के फ्लैगशिप और मिड रेंज फोन से भी शार्प डिटेल दे रहा है बियर्ड में। वो सारा कमाल है इसके जीनोन फ्लैश का, काफी ब्राइट है। एक और फोटो क्लिक किया था अंधेरे में, ये देख लो आप। अब इमेज प्रोसेसिंग पे ध्यान मत दीजिए, लेकिन अगर आप फ्लैश की वजह से जो ब्राइट पार्ट देखना चाहते हैं फोटो में, कंपेयर कर सकते हो इसके फ्लैश को कितना असरदार है। बाकी ये Nokia camera, Nokia smart cam, multiple features मिलते थे इसके अंदर। आप इस तरह की फोटोज क्लिक कर सकते थे, फिल्टर वगैरह भी अप्लाई कर सकते थे अलग अलग फोटोज। बाकी ये एक विंडोज फोन है तो आपको इसकी स्टोरी पता ही होगी। नोकिया ने जब सिम्बियन से विंडोज पे मूव किया था तो इस सॉफ्टवेयर के अलग अलग अपडेट भी आए, लेकिन ये सॉफ्टवेयर की मेन दिक्कत ये थी इसके लिए एप्लीकेशंस इसके स्टोर पे उतनी ज्यादा थी नहीं। लोगों ने एंड्रॉइड ज्यादा पसंद किया, एंड्रॉइड की तरफ मूव ऑन कर गए। नोकिया धीरे धीरे मूव ऑन किया नहीं जितना तेजी से करना चाहिए था। फिर नोकिया एचएमडी ग्लोबल के पास चली गई, कुछ एंड्रॉइड फोन भी आए, थोड़ा सा पॉपुलर भी हुआ नोकिया बीच में जब एकदम से एंड्रॉइड फोन लाए थे। ये नोकिया 8.1 सबसे पॉपुलर फोन था, हालांकि जब वो सस्ते रेट पे हो गया था तब पॉपुलर हुआ था। पंद्रह हजार रुपए से नीचे बिका था, मैंने खुद खरीदा था, अपने चैनल जब शुरू किया था ना मैंने वीडियो बनाई थी, बहुत कमाल की फोटोज देता था। लेकिन धीरे धीरे नोकिया गोल हो गई सैडली। शायद इसीलिए नोकिया से एक इमोशनल कनेक्ट है सबका। नोकिया ने फ्लैगशिप फोन में भी राज किया है, नोकिया ने बजट फीचर फोन में भी राज किया है, बट राज करते करते हम राज हो गए दोस्तों। <laughs> बट हाँ, ये था पूरा ये फोन, मुझे बड़ा मजा आया इस फोन को यूज करके। कभी जलवा होता था। आपका नोकिया का कौन से फोन के साथ यादें जुड़ी हुई है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।